बॉलिवूड कैफे आज एक्स्पेन कर रहा है 2019 में रिलीज हुई एक रश्यन मुवी सन ओफ आ रिच्च रश्या के सबसे अमीर आदमी की एक बिगडीवी उलाद ग्रिशा जो अपना सारा टाइम नाइट क्लब, पार्टीज, लोगों को परिशान करने में और रूस तोड़ने में बीदाता रहता है ग्रिशा इतना ज़्यादा अमीर है कि वो दूसरों को अपने सामने कुछ नहीं समझता, ग्रिशा एक रात को एक लड़की को परिशान करने के बाद में सड़क पर अपनी लगजरी कार अंधादुन चला रहा था तो ट्रैफिक पुलिस वाला उसको रोक देता है, लेकिन कि वो हमेशा करता आ रहा है, लेकिन ये ट्रैफिक पुलिस वाला ब्राइब नहीं लेता है, और वो ग्रिशा को रोकने की कोसिस करता है, लेकिन ग्रिशा को बिलकुल भी दूसरे लोगों की परवा नहीं थी, वो कार चला देता है, और हस्ता रहता है, पुलिस ग्रिशा को जेल में डाल देती है और ग्रिशा के फादर जो उससे खुद परिसान थे अपने एक पुलीस ऑफिसर दोस्त के साथ आते हैं और पुलीस ऑफिसर ग्रिशा के फादर को बताता है कि तुमारा बेटा इतना ज़्यादा विगढ गया है कि वो ट्रैफिक पुलीशमें को सडक प मन में ये लगता था कि वो उसका एकलोता बेटा है इसलिए उसका फादर डांटने के अलावा कुछ कर नहीं सकता गृष्या के फादर परिशान होके वहाँ से चले जाते हैं और गृष्या को सुधारने के लिए अपनी एक फिमेल फ्रेंड अनस्टीशिया के पास जाते हैं जो कि एक टीवी प्रोडियोसर थी वो गृष्या के डैड को अपने एक फ्रेंड जो की हॉरर मुवी में और सेट डिजाइनिंग में स्पेसलिस था उसके पास ले जाती हैं गृष्या के फादर और अनस्टीशिया जब लीव के घर पे आते हैं तो वो देखते हैं कि लीव एक रसी से लटका हुआ है लेकिन ये सब फेक था ये सब उसने डिजाइन कर रखा था ऐसी डिजाइन और डिवाइसेज बना के लोगों की आखो को ट्रिक करता था गृष्या के फादर को अपना थम काट के दिखाता है जो की असली नहीं था गृष्या के फादर लीव को अपने बेटे के बारे में बताते हैं और उसको दोदारने के लिए कुछ प्लान करने को कहते हैं एक रात को गृष्या पार्टी करके लोड़ता है तो वो देखता है कि उसकी लक्षरी कार को एक वैन ले जा रही होती है तो वो उसके पीछे दोड़ता है गृष्या को तुम्हें घोडे तयार करने के लिए कहा था, तुमने तयार क्यों नहीं किये, तो ग्रिशा कहता है कि कल रात को मैंने तुम्हें जिन्दगी में पहली बार देखा है, तभी इस गाउं का लेंड ओनर डिमित्री आता है, जो अपने बेटे एलेग्जी को चाबुक मारने के ल आर्टियूम ग्रिशा को अस्तबल के अंदर लेके जाता है जहां पे ग्रिशा उसको कहता है कि मुझे कॉल करना है मैंने अगर अपने फादर को बता दिया तो सब की वाट लगा देंगे तो आर्टियूम कहता है कि भाई ये कॉल वगेरा क्या होता है मुझे तो कुछ नहीं पता चुप चाप घोड़ा तयार कर ले नहीं तो और चाबू के खानी पड़ेगी ग्रिशा को कुछ समझ में नहीं आता तो वह वहां से भागने लगता है और कहता है कि पुलिस को कॉल करो ग्रिशा भागता हुआ देखता है कि पूरा यहां पे 18th century के गाउं का महौल है और ग्रिशा ने यहां से भागने की कोसिस की थी ग्रिशा को फासी लगने ही वाली होती है कि वहां पे लैंड डॉलर की डॉटर अगलाया आ जाती है जो अपने फादर से कहती है कि आज मेरा बड़े है आज किसी को फासी नहीं होनी चाहिए इस बात पे वो ग्रिशा की फासी म एक ड्रोन है जिससे हमें पता चलता है कि ये कोई टाइम ट्रेवल नहीं है ये ग्रिशा के पापा ने ग्रिशा को सबक शिखाने के लिए पूरा सेटप तयार करवाया है जिसमें टीवी प्रोडूसर एनेस्टीशिया और उसके हॉरर मुवी के फ्रेंड लीव ने पूरा गा अमराज लगाये हैं और माइक्रोफोन के जरिये सभी एक्टर्स को इंस्ट्रक्शन दी जाती हैं कि किसको क्या करना है और गलती से अगर कुछ भी गडबड होता है तो यहां पर एक स्नाइपर तैनात किया गया है जो ट्रेंक्वेलाइजर गंच से ग्रिशा को किसी भी टा से पहले उठना पड़ता है उसको जंगल में बात्रूम करना पड़ता है उसको घटिया ब्रिकफास्ट मिलता है और डिसिप्लेन में नहीं रहने पर चाबुक से मार खानी पड़ती है एक दिन ग्रिशा कहता है तो उसको किसी के रोने की आवास सुनाई देती है वो देखत देना एक दिन ग्रिशा चिकन सूप बनाने के लिए चिकन को चुरा लेता है क्योंकि यहां के वेजेटेरियन खाने से ये बोर हो चुका था ग्रिशा का फ्रेंड जब ग्रिशा से चिकन सूप मांगता है तो वो कहता है कि मैंने तो सारा चिकन सूप खतम कर दिया है तो वो कहता है कि मैंने भी तो तुमारे हिस्से का सूप खतम कर दिया है एडवे को जब पता चलता है कि चिकन गायब है तो वो सभी घोडे के रखवालों को इखटा करता है और उनको पूझता है कि बता दो कि किसने चिकन चुराया है नहीं तो रेंडमली में किसी को सलेक्ट करके उस पे खोड़े बरसाऊंगा एडवे ग्रिशा के फ्रेंड को उठा ले जाता है और एविडेंटली ग्रिशा यहाँ पर भी किसी तरह की कोई सिंपैती पेस नहीं करता है उसको अभी भी किसी से कोई फरक नहीं पढ़ रहा होता है थोड़ी देर बाद में ग्रिशा का फ्रेंड उसको उसकी पीट पर मार के साइन दिखाता है जो कि एक्चुल में एक रियलिस्टिक मेकप था लेकिन ग्रिशा को अभी भी इसे कोई फरक नहीं पढ़ रहा था तभी ग्रिशा देखता है कि एक लड़की लीजा घोड़े से नीचे उतर रही होती है तो वो उसका अंडर्वेर देख लेता है थोड़ी देर सोचने के बाद में ग्रिशा को रियलाईज हुआ कि ये लड़की modern अंडर्वेर पहन के कैसे गुम रही है ये तो 1860 है ग्रिशा लीजा के पास दोड़ के जाता है और उसको उसका अंडर्वेर दिखाने को कहता है वो कहता है कि तुमारे पास future के अंडर्वेर कहां से आगे वो उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है लेकिन तभी वहाँ पे दूसरे villagers या फिर actors आ जाते हैं और लीजा वहाँ से घोड़े पे बैट के चली जाती है इधर control building में ग्रिशा के father ये सब बंद करने को कहते हैं क्योंकि उनका बिटा अभी भी नई सुद्रा था और अभी भी वो लड़कियों के साथ जबरदस्ती करने पे उतर आया था लेकिन तभी वहाँ पे एक news आती है कि ग्रिशा लीजा से माफी मागना चाता है अब ये इन लोगों को एक positive development दिखा तो वो लीजा को instruct करते हैं कि वो ग्रिशा से जाके मिले जब लीजा ग्रिशा से जाके मिलती है तो ग्रिशा उसको sorry बोलता है तो लीजा उसको माफ कर देती है कुस दिनों बाद में इस गाव में एक बहुत बड़ा festival होता है जिसमें ये कहा जाता है कि ये रात जिस लड़की या लड़के के साथ आप बिताओगे वही जिंदगी में आपका पार्टनर बन जाएगा इस फेस्टिवल में ग्रिशा को अगलाया मिलती है जो अपनी बुड़े आदमी से साधी की डेट नसदीक आने की वज़े से परिशान थी और वो कह रही थी क कि मैं नदी में कूद के सुसाइट कर दूँगी और वो नदी में कूदने के लिए चली जाती हैं डारेक्टर्स चाहते थे कि वो अगलाया को बचाने के लिए उसके पीछे जाये ताकि उसमें सिंपती का एमोशन ड्वेलप हो सके लेकिन ग्रिशा उसके पीछे नहीं जात बचाता हैं कि वो सूसाइट करने की बात कर रही थी तो गृशा अगलिया को बचाने के लिएंदी की तरफ जाता हैं और उसको सेव कर लेता हैं अगलिया कैती हैं तुमने मुझे क्यों बचाया मुझे ऐसी जिंदगी wanna जी है लेकिन ग्रिचा उसको उसके घर पे लेके जाता है अगलिया, ग्रिचा के close होने की कोशिस करती है लेकिन वो वहां से चला जाता है इतर कंट्रोल रोम में बेठे लोगों को भी समझ में नहीं आता कि यह कहां चला गया क्यों कि by nature Grisha एक playboy था लेकिन अगलिया को छोड़ के Grisha अपने friend के पास जाता है और वो पूसता है कि Lisa कहाँ पे रहती है मुझे Lisa से मिलना है इधर control room से Lisa को instruction pass की जाती है कि Grisha तुम से मिलने आ रहा है तुम लोग जल्दी से तयार हो जाओ तो Lisa दूसरे सबी लोगों को छुपा लेती है और अपने आपको गाओ के कपड़ों में तयार रखती है प्रिशा लीजा को कहता है कि चलो मेरे साथ walk पे चलो और festival में तुम मेरे साथ रहो ताकि वो लिजेंट जिसमें ये कहा जाता है कि इस दिन जो भी जिसके साथ रहेगा वही उसका partner बनेगा सच हो जाए लेकिन लीजा कहती है कि उसके father की तबियत सही नहीं है वो नहीं चलेगी इस बात पे ग्रिशा काफी disappoint होता है अगले दिन डारेक्टर लीजा को समझाता है कि ग्रिशा का interest अब अगलिया से हट गया है और वो तुमारे में interested है इसलिए लीजा को अब उसके love interest का role play करना पड़ेगा लीजा का ये नया role लीजा के असली boyfriend ऐलक्सी को पसंद नहीं आता जो यहाँ पर land honor के बेटे का किरदार निभा रहा था लेकिन लीजा उसको कहती है कि हम सब ग्रिशा को एक अच्छा इंसान बनानी के लिए आये हैं और हम सब का साथ ही इस project को सफल बना सकता है अब ग्रिशा लीजा के साथ जदा time spend करने लगा और धीरे धीरे इन लोगों की bonding काफी अच्छी हो गई और ग्रिशा लीजा के प्यार में पढ़ जाता है एक दोपेर को ये दोनों जब घुम रहे थे तो वो देखते हैं कि आस्मान में एक पकसी अजीब तरीके से उड़ रहा है लीजा को पता था कि ये ड्रोन है इसलिए वो उसको distract करने की कोसिस करती है control room में anesthesia sniper को कहती है कि अगर कुछ भी हो तो ड्रोन को shoot कर देना लेकिन thankfully end में ड्रोन ठीक हो जाता है और सही तरीके से उड़ने लगता है इधर एलेक्सी और अगलाया दोनों ही गुसा थे क्योंकि एलेक्सी की girlfriend को ग्रिशा के साथ romance करना था और अगलाया को लीजा से replace कर दिया गया था तोनों एक दूसरे की तरफ attract होते हैं और intimate होने लग जाते हैं ठीक उसी time लीजा और ग्रिशा वहाँ पे आ जाते हैं लीजा अपने boyfriend को दूसी लड़की के साथ intimate होता हुआ देख के बहुत दुखी होती हैं अगलाया और Alexey को डारेक्टर बुला के बहुत डारता है और कहता हैं कि तुम दोनों का रोल भाई बेन का है और सैट पर तो कम से कम रुक जाते हैं और डारेक्टर इन दोनों को जौब से निकाल देता हैं इधर लीजा अपने boyfriend के इस behavior से बहुत दुखी होती है देती हैं और ये दोनों मिलकर किस करने लगते हैं कंट्रोल रूम में खुसी का महौल होता है क्योंकि जिन्दगी में पहली बार sympathy और love का emotion ग्रिशा के अंदर जागा था जिसकी वजह से उसके dad काफी खुस थी दूसरी तरफ अगलाया जिसको सेट से बाहर निकाल दिया गया था वो एक TV talk show में जाकर ये interview देती हैं कि रश्या के richest businessman के बेटे ग्रिशा को kidnap किया गया है और वहाँ पर उसको बहुत बुरी तरह से रखा जा रहा है रश्या की पुलिस इस बात को धंबीरता से लेती हैं और इस kidnapping के case की investigation में लग जाती है इदर ग्रिशा के father panic हो जाते हैं और वो कहते हैं कि सब shutdown कर दो और चलो यहां से लेकिन director कहता है कि investigation को यहां तक पहुंचने में थोड़ा time लगेगा इसलिए हम इस पूरे setup को एक climax की position तक पहुंचा सकते हैं वो decide करते हैं कि अब इस गाव पे मंगोल्स का attack होगा गाव में बहुत सारे मंगोल्स आते हैं गाव वाले इनको food offer करते हैं लेकिन मंगोल्स यहां पर कुछ girls को भी अपने साथ ले जाना चाते थे वो भीड में से एक लड़की को चुनते हैं तो उस लड़की के फादर मंगोल्स से अपनी बेटी की भीक मागते हैं लेकिन मंगोल्स सबको fair chance देते हैं इसलिए वो कहते हैं कि तुम हमारे एक सैनिक से लड़ो अगर तुम जीत गए तो तुमारी बेटी free हो जाएगी अब इस आदमी और मंगोल्स सेनिक में काफी fight होती हैं ये दोनों actually काफी अच्छे stuntman होते हैं जिनको काफी जल्दी से डरेक्टर ने prepare किया होता हैं ये दोनों fight करते हैं और सैनिक उस लड़की के father का सर ही काट देता हैं जो की fake था father का ऐसा sacrifice देख के मंगोल्स उस लड़की को free कर देते हैं और दूसरी लड़की को अपने साथ ले जाने की planning करते हैं वो Lisa को choice करते हैं अब उसके लिए लड़ने वाला कोई नहीं था Grisha का friend Grisha को कहता है कि क्या तुम अपनी lady love Lisa को protect नहीं करोगे तो Grisha confused हो जाता है और वहाँ से डर के मारे जाने लगता है सब को ये बात काफी surprising लगती है क्योंकि उन सब को लग रहा था कि वो Lisa से बहुत प्यार करता है गोडे पे बिठा के ले जाता है Grisha के जाने के just बाद में ही वहाँ पे पुलिस आ जाती है लेकिन Grisha यहाँ पे था ही नहीं तो director कहता है कि मेरी movie की shooting चल रही थी तो अब पुलिस इसमें कुछ भी नहीं कर सकती थी योकि shooting करना तो कोई crime है नहीं पुलिस भी चुपचा वहाँ से चली जाती अब लीजा और Grisha घोडे पे चलते चलते गाव की limit से बाहर चले जाते हैं और वहाँ पर उनको एक modern petrol pump दिखता है जिससे Grisha काफी confused हो जाता है पूल खुलती हुई दे के लीजा सब बताने ही वाली होती है कि ठीक उसी time sniper tranquilizer से Grisha को बेहोस कर देता है अगले दिन Grisha hospital में उड़ता है और उसके फादर उसको बताते हैं कि वो 3 महीने से car accident के बाद में कोमा में था और आज ही होश में आया है Grisha अप अपनी वही luxury car चला रहा है लेकिन अब वो उस car को enjoy नहीं कर पा रहा night party में भी जाता है तो उसको वो मज़ा नहीं आ रहा जो उसको 3 महीने पहले आता था उसको अपनी गलती का एहसास होने की वज़े से वो अपनी luxury car उस traffic police वाले को दे देता है जिसको उसने hospital पहुँचा दिया था एक दिन night club में Grisha, Alexi और अगलिया को देखता है तो वो पूचता है कि लीजा कहां पे है तो अलेक्सी और अगलिया दोनों मिलकर उस पूरे गाव के setup के बारे में बता देते हैं और उसको लीजा के पास ले जाता है Grisha लीजा से मिलता है और कहता है कि उसने जो भी कहा वो सच है वो आज भी उससे प्यार करता है तो लीजा कहती है कि वो भी उससे प्यार करती है और दोनों मिलके किस करते हैं कुस दिनों बाद में हम देखते हैं कि Grisha के फादर एनेस्टीशिया से साधी करते हैं और अपने फादर को थैंक्स कहता है कि उन्होंने उसको एक बैटर परसन बनाया और इस क्रेजी प्रोजेक्ट में डाल कर अब उसको सुधार लिया है और वो अपने फादर से गले लग जाता है अब Grisha ने जिंदगी का पेसाई ये बना लिया है कि रिच बिगडेल बच्चों को यहाँ पे लाया जाएगा और वो उनको सुधारने का इस क्रेजी प्रोजेक्ट में काम करेगा इसी के साथ ये मूवी खताम हो जाती है वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and thank you for watching मड्तों बलिये दाईयों कम गुंडेयां बाले रुपर हुल्दाए मेरे यल बिद बैग च्छेरोंद पाके तुरे जाट नेहीं महेग च्छे हो तेरी मेरी जोडी जी में फीव नाले को तुबे जिन्दगी चे ओना तुमी बैलिया देट एग च्छे आओ च्छे टीवी अडबेया मूरे शक ने मंडेयां बाले शक नोईनो सांच जा लागे दे कमने तेरे गुंडेयां बाले वैलिया मुड तों बलिये दाईयों कम गुंडेयां बाले शक नोईनो सांच जा लागे दे कमने तेरे गुंडेयां बाले वेल्या मुड़तों कल्ये